हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल यूटीएम में। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि UP ट्रिपल एस सी ने वन दरोगा के पोस्ट के लिए कुल 701 पदों पर वैकेंसी निकाली थी, जिसके के एप्लीकेशन चल रहे थे और लास्ट डेट जो है वो छः नवंबर यानी कि आज की थी। तो यहाँ पर काफ़ी सारे छात्र जो हैं लास्ट डेट का इंतजार कर रहे थे और उन्होंने फॉर्म अभी तक फिल नहीं किया था। तो आज जो है UP ट्रिपल एस सी की जब वेबसाइट वो ओपन करके फॉर्म भरने की कोशिश कर रहे हैं तो यहाँ पर एक Error Message Show हो रहा है और, और सुबह से ही काफ़ी सारे कैंडिडेट्स के कमेंट मिल रहे हैं कि सर Error Message क्यों Show हो रहा है। तो हमने काफ़ी सारे कैंडिडेट को रिप्लाई देने की भी कोशिश की है, लेकिन यहाँ पर कमेंट की संख्या ज़्यादा है, इस वजह से हमें ये वीडियो लेकर आना पड़ा। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि UP ट्रिपल एस सी ने वन दरोगा की सात सौ एक पदों के लिए भर्ती निकाली थी, जिसकी ऑनलाइन आवेदन या शुल्क जमा प्रारंभ होने की तिथि आप सभी को पता है कि 17 अक्टूबर 2022 थी, यानी कि 17 अक्टूबर से फॉर्म अप्लाई होना शुरू हुए थे। और ऑनलाइन आवेदन होने की जो अंतिम तिथि बताई गई थी वो बताई गई थी 6 नवंबर 2022, यानी कि आज की डेट थी। इसमें कोई भी समय या कुछ बताया नहीं गया था कि 6 नवंबर को कितने बजे तक अप्लाई होंगे। तो इसका मतलब यह है कि आज पूरे दिन 6 नवंबर को अप्लाई होने थे फॉर्म। और यहाँ पर साफ साफ लिखा भी था कि उपयुक्त विज्ञापन के सापेक्ष आवेदन सबमिट करने व शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि 6 नवंबर 2022 है। इस तिथि के बाद कोई आवेदन या शुल्क स्वीकार नहीं किया जाएगा। ऐसे में कुछ छात्र जो हैं वो लास्ट डेट का इंतजार कर रहे थे कि हम लास्ट डेट वाले दिन फॉर्म भर देंगे। तो पहले तो उन सभी कैंडिडेट से हम कहना चाहेंगे कि प्लीज़ आप लास्ट डेट का इंतजार मत करा करिए, क्योंकि लास्ट डेट को कोई ना कोई सर्वर प्रॉब्लम या कोई ना कोई टेक्निकल इश्यू हो जाता है, जिसकी वजह से आपको फॉर्म भरने में दिक्कतें होती हैं। जैसा कि यहाँ पर कुछ कैंडिडेट्स की मजबूरियाँ भी होती हैं, लेकिन उनसे भी हमारी एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ लास्ट डेट से पहले ही फॉर्म अप्लाई करने की कोशिश करा करें। तो जब आप फॉर्म अप्लाई करने के लिए अप्लाई बटन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर इस तरीके से Error Message Show हो रहा है कि candidate registration was allowed up to छः नवंबर दो हज़ार बाईस एक सौ उनसठ our I S T. तो इसका मतलब है कि आपके जो रजिस्ट्रेशन जो अलाउड थे वो 6 नवंबर 2022 को एक उनसठ our I S T यानी कि इंडियन स्टैंडर्ड टाइम तक जो थे अलाउ थे। तो आसान शब्दों में अगर इस बात को समझा जाए तो यहाँ पर ये मैसेज के थ्रू बोला गया है कि कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन जो थे वो 6 नवंबर 2022 को एक बज के उनसठ मिनट यानी कि सुबह दो बजे ही रजिस्ट्रेशन जो है वो आपकी क्लोज कर दिए गए हैं। और यहाँ पर जो भी स्टूडेंट्स फॉर्म फिल नहीं कर पाए उनका फॉर्म फिलअप नहीं हो पाएगा। तो वैसे ऑफिशियल नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग देखा जाए तो 6 नवंबर 2022 दिया हुआ था, तो इस मैसेज के अनुसार जो है वो फॉर्म फिलअप होना बंद हो चुका है। और यहाँ पर कुछ कैंडिडेट्स के कमेंट ये भी आ रहे हैं कि क्या रजिस्ट्रेशन डेट और आगे बढ़ सकती है। तो ऐसे कैंडिडेट्स को हम बताना चाहेंगे कि यहाँ पर रजिस्ट्रेशन डेट्स को आगे बढ़ने की बहुत ही कम चांसेस हैं, क्योंकि अगर कोई सर्वर प्रॉब्लम या कोई इश्यू काफ़ी दिनों से चला आ रहा होता और फॉर्म फिलअप करने में कोई कैंडिडेट को प्रॉब्लम होती तो यहाँ पर जो है डेट बढ़ने के ज़्यादा चांसेस रहते। लेकिन कल परसों तक साइट अच्छी तरीके से वर्क कर रही थी और फॉर्म फिलअप भी हो रहे थे। तो यहाँ पर जो है अब बहुत ही कम चांस हैं कि रजिस्ट्रेशन डेट आगे बढ़े। दोस्तों उम्मीद है आप सभी दी गई जानकारी से संतुष्ट होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि आपको आगे आने वाली वीडियोज़ की जानकारी समय पर मिलती रहे। Thanks for watching.